एक फिल्म एक्ट्रेस हैं कंगना रनौत, आप सब लोग जानते होंगे, आप सब उनके मुरीद होंगे उनके एक्टिंग के। मैं भी हूँ <laughs> लेकिन मैं उनके मुरीद ज़्यादा हूँ पेट्रियाज़म के। उनका जो राष्ट्रवाद है ना, जो अजय जडेजा वाला राष्ट्रवाद है, तलवार भांजने वाला, उनको लगता है कि सिर्फ जैसे राजपूत ही लड़ सकता है, उसी तरह से इनका वाला भी है। तो आ, इनकी एक बहन है रंगोली चंदेल, आ, उन्होंने एक बड़ी बात कही है। उन्होंने कहा है कि प्रधान 2024 का चुनाव रोक देना चाहिए और लाखों लाख करोड़ रुपए बर्बाद होते हैं, प्रधानमंत्री मोदी को उसी कंटिन्यू करना चाहिए 2024 के बाद भी। अब बताइए, ये हाल है भक्तों का, तो क्या ये कोई मामूली शख्स नहीं है हमारे आपके जैसा कि बोल दे और हम इसको संज्ञान में न ले। शख्स तो बहुत बड़ी हैं, मामला भी बहुत गंभीर है। आप लोग की क्या राय है? ये सही कह रही हैं? इनका कहना है कि लोगों को इसके लिए आगे आना चाहिए। कौन लोग आएंगे मुझे पता है, लेकिन मुझे लगता है कि ये राष्ट्रद्रोही है, ये संविधान के खिलाफ है, ये संसद के खिलाफ है, ये डेमोक्रेसी के खिलाफ है और ये भारतीय संविधान का अपमान है जो हर पाँच साल पर चुनाव की बात कहता है। तो क्या इन पर सेडिशन का चार्ज लगेगा? क्या इनको गिरफ्तार किया जाएगा? और इनकी बहन जो है वो प्रधानमंत्री की बहुत करीबी लोगों में से हैं, प्रधानमंत्री के साथ तस्वीरें खिंचवाती हैं। तो ये समझिए कि आज बाबा साहब की जयंती है और किस तरह के हालात बनाए जा रहे हैं। आप सोचिए कि लोग कोरोना से मर रहे हैं और इनको अभी से चुनाव की चिंता, 2024 की चिंता सताने लगी है। तो ये जो रंगोली चंदेल हैं, दरअसल ये उन तमाम लोगों की भावना व्यक्त कर रही हैं जो भक्त कैटेगरी में है, जो एक समर्थक है। मैं इसलिए बार बार कहता हूँ, इस देश में बहुत सारी पार्टियों की सर, जनता दल की भी सरकार बनी है, कांग्रेस की भी सरकार बनी है, बीजेपी की सरकार बनी है। इससे पहले वाली लोग मुद्दों पर सरकार के समर्थन में होते थे, मुद्दों पर सरकार के खिलाफ होते थे। ये पहली बार एक सरकार बनी है, लोगों को ये नहीं, जो भक्त है उनको समझ में नहीं आ रहा कि सरकार और देश अलग अलग होता है। सरकार आती जाती रहती है, देश एक होता है। मोदी जी देश नहीं है, प्रधानमंत्री देश नहीं होता है। प्रधानमंत्री जो अच्छा काम करेंगे उनका समर्थन करना चाहिए, जो खराब काम करेंगे उनका आलोचना करना चाहिए। तो मोदी जी की आलोचना करना देश की आलोचना करना नहीं है। ये ठीक वैसे ही जैसे इंदिरा ने कहा था कि Indira is India, India is Indira. ये भी एक पंडित जी ही थे पश्चिम बंगाल के, कांग्रेस के नेता थे। तो आज पहले वो कांग्रेस वाले जो थे वो नेता थे जो चापलूसी करते थे, और बीजेपी के समर्थक भी चापलूस हैं। लेकिन उनको समझना चाहिए कि नेता से बड़ा देश होता है, पार्टी से बड़ा देश होता है। देश रहेगा तब ना नेता होगा, पार्टी होगा जी।
तो मोदी जी देश नहीं है, बीजेपी देश नहीं है, आरएसएस देश नहीं है, कांग्रेस भी देश नहीं है, समाजवादी पार्टी कोई देश नहीं है। देश सबसे ऊपर है, हम सबके लिए देश ज़्यादा ज़रूरी है और देश तभी बेहतर करेगा जब डेमोक्रेसी होगी, लोकतंत्र होगा और आपकी बोलने की आज़ादी सुरक्षित होगी। सोचिए, प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह थे तो आपने कितना छाती पीटा, उनको हटाया ना, गलत नीतियों के कारण हटाया, जनता ने मोदी जी को लाया। लेकिन मोदी जी के काम काज का भी आकलन करने की ज़रूरत है। ऐसा नहीं कि चंद ये रंगोली चंदेल की तरह कहे कि 2024 में ही कंटिन्यू करें। तो मुझे लगता है ये भक्तों की भावना है जिसको उन्होंने ट्विटर के जरिए व्यक्त किया है और इस पर खबरें छपने लगी है। आप लोग की क्या प्रतिक्रिया है? क्या आप चंदोली र, अ, अ, क्या नाम है इनका, रंगोली चंदेल की बातों से सहमत हैं कि 2024 में चुनाव ना हो और मोदी जी को प्रधानमंत्री कंटिन्यू कर देना चाहिए? आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए, आपकी प्रतिक्रिया बहुत ज़रूरी है। शुक्रिया।